Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel The Unlimited Struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल The Unlimited Struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। मैं Santosh Kumar Sankhyan एक बार फिर प्रस्तुत हूँ आपके सामने एक नया एजुकेशनल अपडेट लेकर के। ये जो अपडेट है that belongs to the admission update, और ये प्रोस्पेक्टस रिव्यू सेक्शन में मैं आपसे बताना चाहूंगा आपको कि ये अपडेट आया है Sardar Vallabh Bhai cluster university Mandi Himachal Pradesh की तरफ से। इसमें मंडी जो यूनिवर्सिटी है cluster university Mandi, Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university Mandi, उसने आवेदन मांगे हैं अपने वेरियस PG Courses के लिए admission के लिए। आज के इस अपडेट में मैं आपको बताऊंगा कि Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university Mandi Himachal Pradesh में कितने जो सीट्स हैं डिफरेंट कोर्सेज में, PG Courses में, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, किस बेस पे जो है वो admission करेंगे, वो कब तक जो है वो लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की, और किस तरह से जो है वो फॉर्म फिल किए जा सकते हैं। हालांकि ये ऑफलाइन आवेदन मांगे हैं उन्होंने, ऑफलाइन आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो फॉर्म कहाँ से मिलेगा, कैसा फॉर्म है, किस तरह से भरा जाएगा, क्या क्या उसमें चीजें आपने मेंशन करनी है, वो सारी डिटेल आज के इस वीडियो में आपको दे दूंगा मैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखें, लास्ट में लाइक जरूर करें, कमेंट करें अगर आपकी कोई क्वेरी होती है तो, और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो PG Courses में admission लेना चाहते हैं, और सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को ताकि आपको एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड, रिलेटेड हर अपडेट जो है वो जल्दी से जल्दी और सबसे पहले मेरे चैनल के माध्यम से पहुंचे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो लीजिए दोस्तों, ये है वो notification जो जारी किया है Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university Mandi Himachal Pradesh ने। इसमें इन्होंने अपनी वेबसाइट मेंशन कर रखी है और इन ईमेल आईडी भी मेंशन कर रखी है। ये notification आई थी 12 अक्टूबर 2020 की डेट को, और इसमें क्या-क्या कहा गया है, ये एक जो है, अ, PG Courses के लिए admission एप्लीकेशन है, अ, के बारे में notification है। इसमें जो उन्होंने कोर्सेज बता रखे हैं, 6 कोर्सेज जो है वो स्टार्ट करेगा Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university इस सेशन से, और ये फर्स्ट बैच होगा इन सभी कोर्सेज के लिए, अ, 2020-21 के सेशन का। और पहला ये सेशन जो है बिठे, बिठेगा इस, अ, बिठाने जा रहा है Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university Mandi. इसमें जो सबसे पहला कोर्स इन्होंने बताया है एमएससी फिजिक्स, इसमें, अ, कुल 30 सीटें हैं, 30 सीट्स आर there, 20 subsidise seat हैं और थर्ड, अ, 10 जो है वो, अ, नॉन सब्सिडाइज सीट हैं। इसके अलावा एमएससी केमिस्ट्री में 20 सीट्स हैं सब्सिडाइज्ड, 10 सीट हैं नॉन सब्सिडाइज्ड। एमएससी बॉटनी में 15 सीट्स हैं सब्सिडाइज्ड और 10 सीट हैं नॉन सब्सिडाइज्ड। अ, एमएससी जूलॉजी में भी, अ, 15 सीट्स सब्सिडाइज्ड हैं और 10 सीट नॉन सब्सिडाइज्ड हैं। एमबीए में और एमए हिस्ट्री में 30 सब्सिडाइज्ड, अ, सीट्स हैं, 30-30 दोनों कोर्सेज में और 15-15 दोनों कोर्सेज में नॉन सब्सिडाइज्ड सीट्स इसमें, अ, हैं। आप लोग इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब इसमें क्या बता रखा है इन्होंने कि जो भी admission होगा वो मेरिट के बेस पे होगा, मतलब ग्रेजुएशन की मेरिट इसमें लगेगी। आप जो है प्रोस्पेक्टस और एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं W W W dot S B P C U Mandi dot A C dot in से। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। और क्या गया, कहा गया है इसमें कि the hard copy of application form along with relevant document has to be submitted to, कि आपकी जो हार्ड कॉपी रहेगी एप्लीकेशन फॉर्म की जो आप डाउनलोड करेंगे उसको भरने के बाद रेलिवेंट जो डॉक्यूमेंट होंगे जो आप अटैच करके भेजेंगे वो आपको भेजने पड़ेंगे। Coordinated admission Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university Mandi, campus office Vallabh government college Mandi, HP सत्रह पचास जीरो एक, बाई पोस्ट या बाई हैंड आप इसको सबमिट कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस इसमें पाँच सौ रुपये रहेगा जनरल कैटेगरी के लिए और तीन सौ रुपये रहेगा S C, S T, O B C, E W S और बी पी एल कैंडिडेट्स के लिए। और ये जो है आपको ड्राफ्ट बना करके इसका देना है finance officer Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university Mandi, और इसका पिन इन्होंने दे रखा है। और जो अगर आप इसमें ऑनलाइन जो पे कर रहे हैं उसकी रिसिप्ट आपको लगानी है तो उसके लिए इन्होंने अपना जो है अकाउंट नंबर दे रखा है, एफ एस सी कोड इसमें दे रखा है एस बी आई मंडी का, आप वहाँ से वहाँ इसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और लास्ट डेट जो है सबमिशन की, फॉर्म सबमिशन की, वो 27 अक्टूबर 2020 है। और साथ में इन्होंने ये लिख रखा है कि अगर मान लीजिए रिजल्ट अभी नहीं आए हैं तो जैसे ग्रेजुएशन के, तो उसके लिए डेट जो है वो फर्दर एक्सटेंड की जा सकती है। तो ये बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जो मास्टर्स की तैयारी कर रहे हैं, अपनी मास्टर्स में एडमिशन लेनी है और Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university का फर्स्ट बैच होगा तो किस तरह से इन्हीं स्टूडेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरह से इसका जो है ब्रांड वैल्यू जो है बिल्डअप करेंगे इन फ्यूचर। लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो फॉर्म है, हार्ड कॉपी आप डाउनलोड करोगे उसको आपने क्या भरना है और कैसे भरना है, क्या क्या इन्फॉर्मेशन उसमें मांगी गई है। ये है वो फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म जो आपको भरना है। आप डाउनलोड करोगे Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university Mandi की वेबसाइट से। इसमें आपका सबसे पहले कोर्स जिसके लिए आप अप्लाई करेंगे, नाम आपने अपना भरना है, फादर नेम भरना है, मदर नेम भरना है, एड्रेस आपने कॉरेस्पॉन्डेंस और परमानेंट भरना है, साथ में एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ इसमें अटैच करना है, email ID, Aadhaar card, mobile number भरना है, डेट ऑफ बर्थ भरनी है और इसके अलावा कितना उम्र आपकी हो गई फर्स्ट जुलाई को वो भी आपने भरना है। Nationality, gender, qualifying examination from HP और अदर यूनिवर्सिटी भरना है जहां से भी आपने क्वालिफाई किया है अपना क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, जैसे पीजी के लिए भर रहे हैं तो ग्रेजुएशन आपने कहां से की हुई है, क्या आप हिमाचल प्रदेश के बोनाफाइड हैं, इसमें हाँ या नहीं आपने भरना है चौदह नंबर पे। और फिर उसके बाद सब्सिडाइज सीट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, नॉन सब्सिडाइज के लिए कर रहे हैं या दोनों के लिए कर रहे हैं। अगर आपके पास सिंगल गर्ल चाइल्ड का कोटा है तो आपने टिक करना है, डिफेंस पर्सनल का कोटा है तो भी आपने टिक करना है सोलह नंबर पे। इसके बाद सेवनटीन नंबर पे आपको हाई स्कूल मार्कशीट का नंबर भरना है। सर्टिफिकेट के ऊपर जो मार्कशीट नंबर रहता है वो आपको यहाँ पे भरना है। अठारह नंबर पे आपको अपनी कैटेगरी जो है वो टिक करनी है, किस कोटे से आप अप्लाई कर रहे हैं, general, S C, S T, O B C, W S I, R D P, sports या कल्चरल कोटा। इसके अलावा 19 नंबर पे आपको भरना है कि आपका जो है सेंटर गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट में आपका कोई फैमिली मेम्बर बिलोंग नहीं करता है या करता है, कोई जॉब कर रहा है। बीस नंबर पे आप फिजिकली चैलेंज तो नहीं है, ये भरना है। इक्कीस नंबर पे आपने कितनी फ़ीस भरी जो पाँच सौ और तीन सौ बता रखी है, डीडी का नंबर और डेट ऑफ ट्रांजैक्शन आपने भरनी है। इसके बाद बाईस नंबर पे आपको जो है अपना अकेडमिक क्रेडेंशियल बताना है, मैट्रिक का, प्लस टू का, ग्रेजुएशन का, कि आपने किस यूनिवर्सिटी या बोर्ड से एजुकेशन ले रखी है, सब्जेक्ट कौन कौन से थे, किस किस साल आपने पास किया, कितने मार्क्स या क्रेडिट आए, मैक्सिमम मार्क्स कितने थे और क्रेडिट या परसेंटेज आपको बतानी है, और रिमार्क्स अगर आपने उसमें कुछ भरना है, डिस्टिंक्शन या कुछ और। इसके अलावा आप कभी सस्पेंड तो नहीं गई किए गए हैं यूनिवर्सिटी या बोर्ड से आ, अपनी एजुकेशन के दौरान, उसको आपने यस और नो में बताना है। अगर हैं तो आपने डिटेल भरनी है। नीचे आपको डेट डाल के अपने साइन करने हैं और सबसे लास्ट में जो आपको डॉक्यूमेंट अटैच करने होंगे वो बताए गए हैं, जैसे मैट्रिक का सर्टिफिकेट, प्लस टू का certificate, BA, BCom, BSc graduation में आपने जो डिग्री ले रखी है उसके सर्टिफिकेट्स की कॉपी, और मास्टर्स अगर आपने साथ में कर रखी है तो उसकी भी कॉपी, अगर आपके कैटेगरी है कोई तो उसकी कॉपी, और साथ में bonafide certificate, character certificate, entrance examination certificate, ठीक है, अगर आपने कोई ले रखा है इसमें तो बताया नहीं है ऐसा, एफिडेविट इफ़ एनी, ठीक है, माइग्रेशन अगर माइग्रेशन सर्टिफिकेट मांगते हैं किसी दूसरी यूनिवर्सिटी का, और अगर आप कोई और डॉक्यूमेंट लगाना है लगाते हैं तो वो भी आपने भरना है। इसके बाद नीचे आपका कोई काम नहीं है, ये ऑफिस वालों का काम है इसको भरने का। तो ये आपने जो है फॉर्म भरना है। डेट, लास्ट डेट है सत्ताईस तारीख, और सीट्स का मैंने आपको बता दिया। कोर्सेज जो हैं इसमें छः कोर्सेज बताए गए हैं और इसमें चार कॉलेजेस हैं जो जिनका एक क्लस्टर बनाया गया है, Sardar Vallabh Bhai Patel cluster university Mandi. तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for listening, thanks for watching. Like करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें The Unlimited Struggler को।